परिचय। बच्चों, आज हम रैखिक असमिका के बारे में जानेंगे। क्या कोई मुझे बता सकता है कि रैखिक असमिका क्या होती है? सर, असमिका में से कम या से अधिक के चिन्ह होते हैं। बहुत अच्छे। सर, तो रैखिक असमिका क्या होती है? रैखिक असमिकाएँ वे कथन होते हैं जिनमें असमिका चिन्ह होते हैं। इस पाठ में आप रैखिक असमिकाओं के प्रश्नों को हल करना सीखेंगे। असमिकाएँ। रैखिक असमिकाएँ ऐसे कथन होते हैं जिनमें असमिका के चिन्ह शामिल होते हैं। ये चिन्ह निम्न हैं। से कम, से अधिक, से कम या बराबर, से अधिक या बराबर और बराबर नहीं। आइए बेहतर समझने के लिए कुछ उदाहरण लेते हैं। उदाहरण एक, कनिष्क लेखन प्रतियोगिता में प्रवेश के लिए आपकी आयु 12 वर्ष होनी चाहिए। इसलिए इस कथन के लिए असमिका है आयु 12 से कम। 12 से नीचे का अर्थ है 12 से कम और इसमें 12 के बराबर शामिल नहीं है, इसलिए सही प्रतीक है से कम। ये एक चर राशि वाली रैखिक असमिका है। उदाहरण दो, सुरेश दो सौ रुपए लेकर बाजार रुमाल और मोजे खरीदने गया। एक रुमाल की कीमत पच्चीस रुपए है, एक जोड़ी मोजों की कीमत तीस रुपए है। यदि एक्स रुमाल की संख्या को प्रदर्शित करे और वाई मोजों की जोड़ियों की संख्या को प्रदर्शित करे जिन्हें सुरेश खरीदता है, तो उपरोक्त समीकरण को असमिका रूप में हम इस प्रकार निरूपित करते हैं। पच्चीस एक्स प्लस तीस वाई कम या बराबर है दो सौ के। ये दो चर राशियों वाली एक रैखिक असमिका है। इसे दो कथनों में लिखा जा सकता है। पच्चीस एक्स प्लस तीस वाई बराबर दो सौ। पच्चीस एक्स प्लस तीस वाई कम है दो सौ के। इसे ए नाम दें। इस स्थिति में कथन ए असमिका है।
उदाहरण, एक आयत की लंबाई 5 सेंटीमीटर से अधिक है और इसकी चौड़ाई 4 सेंटीमीटर से अधिक है। आयत के क्षेत्रफल के लिए असमिका लिखें। हल, एक आयत का क्षेत्रफल लंबाई से चौड़ाई की गुणा करके प्राप्त किया जाता है। यदि लंबाई 5 सेंटीमीटर के बराबर होती और चौड़ाई 4 सेंटीमीटर होती, तब आयत का क्षेत्रफल होता 5 सेंटीमीटर गुणे 4 सेंटीमीटर बराबर 20 वर्ग सेंटीमीटर। लेकिन लंबाई 5 सेंटीमीटर से अधिक है और चौड़ाई 4 सेंटीमीटर से अधिक है, अतः क्षेत्रफल 20 वर्ग सेंटीमीटर से अधिक होना चाहिए। इसलिए क्षेत्रफल 20 वर्ग सेंटीमीटर से अधिक है। एक चर राशि के रैखिक असमिकाओं के बीजगणितीय हल और उनका आलेखीय निरूपण। एक चर राशि के असमिका का हल चर का वो मान होता है जो इसे एक सत्य कथन बनाता है। एक चर राशि के रैखिक असमिका को हल करने के नियम। एक, असमिका के चिन्ह को बिना प्रभावित किए हुए दोनों पक्षों की बराबर संख्याओं को जोड़ा जाता है या उससे घटाया जाता है। दो, असमिका के दोनों पक्षों को एक समान धन संख्या से गुणा किया जा सकता है या भाग भी किया जा सकता है, लेकिन जब दोनों पक्षों को किसी ऋण संख्या से गुणा या भाग किया जाता है तो असमिका का चिन्ह बदल जाता है। तीन, असमिका के किसी पद या पक्ष को दूसरे पक्ष में स्थानांतरित किया जा सकता है। साथ ही असमिका के चिन्ह को प्रभावित किए बिना उस पद या पक्ष के चिन्ह को बदल दिया जाता है। उदाहरण, हल करें। चार एक्स माइनस उन्नीस कम है पंद्रह एक्स प्लस चौदह से। हल के आलेख को संख्या रेखा पर दिखाएं। हल, पंद्रह एक्स को बाएं पक्ष में और उन्नीस को दाएं पक्ष में ले जाने पर हमारे पास है चार एक्स माइनस पंद्रह एक्स जो छोटा है चौदह प्लस उन्नीस से, या माइनस ग्यारह एक्स छोटा है तैंतीस से, माइनस एक्स छोटा है तीन से, एक्स बड़ा है माइनस तीन से। इस असमिका को एक संख्या रेखा पर प्रदर्शित किया गया है। पहले हम एक खुला वृत्त बनाते हैं क्योंकि x minus तीन के बराबर नहीं है, और दाईं ओर एक तीर बनाते हैं क्योंकि हम चार से अधिक मान चाहते हैं।
उदाहरण, राम को गणित की चार परीक्षाओं में ए ग्रेड प्राप्त करने के लिए न्यूनतम 360 अंकों की ज़रूरत है। उसकी पहली तीन परीक्षाओं में उसने अट्ठासी, छियानवे, उन्यासी अंक अर्जित किए। ए ग्रेड प्राप्त करने के लिए चौथी परीक्षा में उसके कितने अंक होने चाहिए? हल। मान लें कि राम चौथी परीक्षा में एक्स अंक प्राप्त करता है, तब राम की परीक्षाओं के अंकों का योगफल 360 से अधिक या इसके बराबर होना चाहिए, अर्थात 88 प्लस छियानवे प्लस उन्यासी प्लस एक्स अधिक या बराबर है 360 के। इसका अर्थ है दो प्लस एक्स अधिक या बराबर है 360 के। इसका अर्थ है एक्स अधिक या बराबर है सत्तानवे के। ए ग्रेड प्राप्त करने के लिए राम को चौथी परीक्षा में सत्तानवे या सत्तानवे से अधिक अंक प्राप्त करने चाहिए। दो चर राशियों के रैखिक असमिकाओं का आलेखीय हल। मान लें a x plus b y plus c. तारा शून्य चर राशियों x और y में एक रैखिक असमिका है, जहाँ a, b और c यादृच्छिक वास्तविक संख्याएँ हैं और तारा असमिका चिन्ह है। रैखिक समीकरण a x plus b y plus c बराबर शून्य एक्स वाई तल में एक सरल रेखा की रचना करती है। नीचे एक्स वाई तल में सरल रेखा के उदाहरण हैं जो एक्स वाई तल को दो आधे भागों में विभाजित करती है। रैखिक असमिका का आलेख एक अर्धतल है जिसका निर्धारण रैखिक समीकरण द्वारा होता है। सरल रेखा एक्स वाई तल को दो भागों में विभाजित करती है और इनमें से एक पूरी तरह से असमिका का आलेख होगा। ये निर्णय करने के लिए कि कौन सा अर्धतल रैखिक असमिका का हल है, हम एक यादृच्छिक बिंदु P H K लेते हैं। यहाँ दो स्थितियाँ हैं। स्थिति एक, P रैखिक असमिका को संतुष्ट करता है। यदि बिंदु P H K रैखिक असमिका को संतुष्ट करता है, तब दी गई असमिका का अभीष्ट आलेख वो अर्धतल है जिसमें बिंदु P H K होता है। स्थिति दो, P रैखिक असमिका को संतुष्ट नहीं करता है। यदि बिंदु P H K रैखिक असमिका को संतुष्ट नहीं करता है, तब दी गई असमिका का अभीष्ट आलेख वो अर्धतल है जिसमें बिंदु पी एच के नहीं होता है। रैखिक असमिका द्वारा प्रदर्शित अर्धतल पर बिंदुओं का समुच्चय दी गई असमिका का हल समुच्चय कहलाता है। यदि असमिका में से कम या बराबर या से अधिक या बराबर चिन्ह हो, तब सरल रेखा a x plus b y plus c बराबर शून्य को संतुष्ट करने वाले बिंदु भी असमिका के हल समुच्चय में शामिल होते हैं। यदि असमिका में से कम या से अधिक चिन्ह हो, तब सरल रेखा a x plus b y plus c बराबर शून्य को संतुष्ट करने वाले बिंदु असमिका के हल में शामिल नहीं होते हैं। संकेत a x plus b y plus c तारा शून्य का आलेख एक डैश वाली रेखा होता है, यदि समिका मूल कथन में शामिल नहीं होती या एक दृढ़ रेखा के रूप में होती है, यदि समिका शामिल होती है। उदाहरण, निम्न का आलेख बनाएँ। X प्लस दो वाई कम या बराबर है दस के। हल, दी गई असमिका है x प्लस दो वाई कम या बराबर है दस के। संगत रैखिक समीकरण है x प्लस दो वाई बराबर दस। इसे एक नाम दें। अब हम रेखा एक खींचेंगे। जब x बराबर शून्य, रेखा एक दर्शाती है शून्य प्लस दो वाई बराबर दस, y बराबर पांच। अतः हम बिंदु शून्य पांच को निरूपित करते हैं। जब y बराबर शून्य, रेखा एक दर्शाती है x प्लस दो गुणा शून्य बराबर दस, x बराबर दस। अतः हम बिंदु दस शून्य को निरूपित करते हैं। शून्य पांच और दस शून्य को मिलाने वाली रेखा एक्स वाई तल को दो अर्ध तलों में विभाजित करती है। अब मान लें कि हम शून्य शून्य का चयन करते हैं, जो अर्ध तलों में से एक है और निर्धारित करता है कि ये बिंदु दी गई असमिका को संतुष्ट करता है। शून्य प्लस दो गुणा शून्य कम या बराबर है दस के, जो कि सत्य है। अतः अर्धतल एक दी गई असमिका का हल क्षेत्र है।
उदाहरण, रैखिक असमिकाओं के निम्न निकायों को आलेखीय तरीके से हल करें और किनारे के बिंदु ज्ञात करें। दो एक्स प्लस वाई कम या बराबर है बाईस से, x प्लस वाई कम या बराबर है तेरह से, दो एक्स प्लस पांच वाई कम या बराबर है पचास से, x अधिक या बराबर है शून्य से, y अधिक या बराबर है शून्य से। हल। असमिकाएं x अधिक या बराबर है शून्य के और y अधिक या बराबर है शून्य के गैर ऋणात्मक प्रतिबंध कहलाते हैं। हल। क्षेत्र प्रथम चतुर्थांश में स्थित है और हम अपने ध्यान को तल के उस भाग में सीमित कर सकते हैं। पहले हम रेखाओं को आलेखित करते हैं। दो एक्स प्लस वाई बराबर बाईस, x बराबर शून्य पर y बराबर बाईस, इस प्रकार की बिंदु शून्य बाईस है। Y बराबर शून्य पर x बराबर ग्यारह, इस प्रकार की बिंदु ग्यारह शून्य है। X प्लस वाई बराबर तेरह, x बराबर शून्य पर y बराबर तेरह, इस प्रकार की बिंदु शून्य तेरह है। Y बराबर शून्य पर x बराबर तेरह, इस प्रकार की बिंदु तेरह शून्य है। दो एक्स प्लस पांच वाई बराबर पचास, x बराबर शून्य पर y बराबर दस, इस प्रकार है कि बिंदु शून्य दस है। Y बराबर शून्य पर x बराबर पच्चीस, इस प्रकार की बिंदु पच्चीस शून्य है। इसके बाद शून्य शून्य को एक परीक्षण बिंदु के रूप में चुनते हुए हम इसकी संगत रेखा से बने निकाय में प्रथम तीन असमिकाओं के प्रत्येक आलेख और रेखा के नीचे स्थित अर्ध समतल को देखते हैं, जैसा कि तीरों द्वारा प्रदर्शित है। इस प्रकार प्रथम चतुर्थांश में बिंदुओं से मिलकर बने निकाय का हल क्षेत्र जो इन तीनों रेखाओं पर या इनके नीचे स्थित है। आइए किनारे की बिंदु प्राप्त करें। आकृति से किनारे के बिंदुओं को शून्य शून्य, शून्य दस, ग्यारह शून्य लिया जा सकता है और अन्य दो बिंदुओं को समीकरणों को हल करके ज्ञात किया जा सकता है। दो एक्स प्लस पांच वाई बराबर पचास, एक्स प्लस वाई बराबर तेरह।
समीकरणों को हल करने पर हमें प्राप्त होता है पांच आठ, दो एक्स प्लस वाई बराबर बाईस, एक्स प्लस वाई बराबर तेरह। समीकरणों को हल करने पर हम प्राप्त करते हैं नौ चार। अतः किनारे के बिंदु हैं शून्य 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 दस, ग्यारह शून्य, पांच आठ, नौ चार। ध्यान रहे कि रेखाएं दो एक्स प्लस पांच वाई बराबर पचास और दो एक्स प्लस वाई बराबर बाईस भी प्रतिच्छेद करती है। लेकिन प्रतिच्छेद बिंदु हल क्षेत्र का भाग नहीं है और इसलिए किनारे का बिंदु नहीं है। क्या आप जानते हैं? विलियम हेनरी यंग एक अंग्रेज गणितज्ञ थे, जिन्होंने असमिकाओं में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। असमिका चिन्हों का सर्वप्रथम प्रयोग अंग्रेज गणितज्ञ थॉमस हैरियट द्वारा किया गया। सारांश, आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं। रैखिक असमिकाएं वे कथन होते हैं जिनमें असमिका का चिन्ह शामिल होता है। वे हैं से कम, से अधिक, से कम या बराबर, से अधिक या बराबर और बराबर नहीं। एक चर राशियों के रैखिक असमिका को हल करने के नियम। एक, असमिका के चिन्ह को बिना प्रभावित किए हुए दोनों पक्षों की बराबर संख्याओं को जोड़ा जाता है या से घटाया जाता है। दो, असमिका के दोनों पक्षों को एक समान धन संख्या से गुणा किया जा सकता है या भाग किया जा सकता है, लेकिन जब दोनों पक्षों को किसी ऋण संख्या से गुणा या भाग किया जाता है तो असमिका का चिन्ह बदल जाता है। तीन, असमिका के किसी पद या पक्ष को दूसरे पक्ष में स्थानांतरित किया जा सकता है। साथ ही असमिका के चिन्ह को प्रभावित किए बिना उस पद या पक्ष के चिन्ह को बदल दिया जाता है। दो चर राशियों के रैखिक असमिकाओं का आलेखीय हल। यदि असमिका में से कम या बराबर या से अधिक या बराबर चिन्ह हो, तब सरल रेखा ax plus by plus c बराबर शून्य को संतुष्ट करने वाले बिंदु भी असमिका के हल समुच्चय में शामिल होते हैं।
और दूसरी ओर यदि असमिका में से कम या से अधिक चिन्ह हो, तब सरल रेखा ax plus by plus c बराबर शून्य को संतुष्ट करने वाले बिंदु असमिका के हल में शामिल नहीं होते हैं। असमिका का आलेख एक डैश वाली रेखा होता है। यदि समिका मूल कथन में शामिल नहीं होती या एक दृढ़ रेखा के रूप में होती है, यदि समिका शामिल होती है।